आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
इस क्वेश्चन में हमें दिया कि एक धातु की छड़ नियत वेग से लंबाई के लंबवत गति करती है। छड़ ऐसे चुंबकीय क्षेत्र में गति करती है जो कि छड़ और वेग दोनों के लंबवत है। सही कथनचुनिए, हमें सही कथन चुनना है। हमारे पास जो ए विकल्प उसमें कह रहा पूरी छड़ का विभव समान होगा। बी विकल्प है छड़ के अंदर एक बिंदु वैद्युत क्षेत्र होगा। सी हमारे पास क्या है, छड़ के केंद्र पर वैद्युत विभव उच्चतम होगा एवं सिरों पर की ओर घटता जाएगा। और डी विकल्प हमारे पास जो है उसमें लिखा है कि छड़ के केंद्र पर वैद्युत विभव निम्नतम होगा एवं सिरों की ओर बढ़ता जाएगा। तो हमें बताना है कि जब कोई हमारा एक क्या है छड़ है जो नियत वेग से लंबाई के लंबवत गति करती है तो छड़ ऐसे चुंबकीय क्षेत्र में गति करती है जो कि छड़ और वेग दोनों के लंबवत है। इसका डायग्राम बनाए तो कुछ इस तरह से बनेगा। डायग्राम बनाने के बाद आपको ज़्यादा समझ में आएगा। क्या बना, हमने एक समान चुंबकीय क्षेत्र बना लिया। चुंबकीय क्षेत्र क्या है, अभी इस तल के लंबवत नीचे की तरफ है, ठीक। और उसमें हमसे बोला जा रहा है कि चुंबकीय क्षेत्र में गति करती एक छड़ है जो इस चुंबकीय क्षेत्र में गति करती है जो कि छड़ और वेग दोनों के लंबवत है। अब यहाँ से देखेंगे जो हमारा वेग है, पहली बात तो क्वेश्चन में है कि जो नियत वेग से लंबाई के लंबवत गति करती है, जो हमारा छड़ है लंबाई के लंबवत, मतलब छड़ की लंबाई क्या है इस दिशा में, छड़ की लंबाई हम मान लेते हैं कि अभी जो हमारी छड़ थी उसकी लंबाई क्या थी, यल थी, और लंबाई हमारी इस दिशा में थी, ठीक। अब यहाँ से छड़ की लंबाई यल है। अब लंबाई के लंबवत गति करना मतलब इस लंबाई के लंबवत दिशा में इसका वेग होगा, तो छड़ हमारा इस दिशा में लंबाई के लंबवत गति कर रही है, ठीक। और ये छड़ हमारा किसमें, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में है, और ये चुंबकीय क्षेत्र क्या है, इस छड़ के लंबाई और वेग के लंबवत है। मतलब यहाँ से हम देखेंगे कि छड़ हमारा क्या है, इस तल के लंबवत अंदर की तरफ है, और उससे लंबवत छड़, चुंबकीय क्षेत्र से लंबवत एक हमारी छड़ रखी गई है, वो क्या है, लंबाई के लंबवत गति कर रही है। मतलब क्या है कि चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ है, उस चुंबकीय क्षेत्र से लंबवत एक छड़ है जो कि हमारा इस चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रही है। तो यहाँ से देखेंगे कि अगर छड़ है तो छड़ के अंदर क्या होता है, हमारे पास धनायन और ऋणायन दोनों होते हैं, ठीक। तो यहाँ से हम देख पा रहे हैं कि हमारा अगर धातु की छड़ होगी तो उसमें क्या होगा, हमारा इलेक्ट्रॉन होंगे, धनायन होंगे और ऋणायन होंगे। तो यहाँ से हम कहते हैं कि हमारे पास एक क्या था, ऋणायन था, इसको हमने यहाँ पे एक ऋणायन लिया, ठीक। इस पे हम देखेंगे बल की दिशा किधर हो जाएगी। अब हमारे पास एक ऋणा ऋणावेशित आयन है जो एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गति कर, अभी हम छड़ को भूल जा रहे हैं। तो हमें क्या पता है कि कोई भी ऋणावेशित आयन होता है अगर एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत गति करता है तो उस पर एक चुंबकीय बल लगता है, उसकी वैल्यू क्या होती है, बल बराबर हमारा होता है क्यू वी क्रॉस बी। तो यहाँ से देखेंगे आवेश ऋणायन है तो इसको हम लिख सकते हैं ई, क्योंकि इलेक्ट्रॉन हो जाएगा वी क्रॉस बी। तो बल की दिशा क्या हो जाती है, हम कैसे निकालते हैं, फ्लेमिंग के दाएं हाथ से वेग की दिशा में अपने दाएं हाथ की चारों उंगलियां करते हैं और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में उसको घुमाते हैं, तो अंगूठा हमारा चुंबकीय क्षेत्र देगा। पर यहाँ से देखेंगे कि जैसे ही वेग की दिशा में इस दिशा में अपनी उंगलियां करेंगे और चुंबकीय क्षेत्र अंदर की तरफ अपनी उंगलियों को क्या करेंगे, ऐसे घुमाएंगे, तो हमारा अंगूठा ऊपर की तरफ आएगा। चूंकि ये क्या है, ऋणायन है, तो बल अगर ऊपर की तरफ अंगूठा आएगा तो ऋणायन के केस में हम क्या करते हैं, बल को विपरीत दिशा में कर देते हैं। तो देखेंगे हमारा जो चुंबकीय बल होगा नीचे की तरफ इस दिशा में हमारा चुंबकीय बल लगेगा। चुंबकीय बल को एफ एम हम लिख रहे हैं, चुंबकीय बल। अब जैसे देखेंगे हमारा ऋणायन नीचे की तरफ गति करेगा तो ऊपर हमारा क्या आएगा, धनायन उत्पन्न हो जाएगा। यहाँ पे इस दूसरे किनारे पे हमारी जो रॉड है उस पर क्या हो जाएँगे, हमारे धनायन आ जाएँगे और ऋणायन क्या हो जाएँगे, नीचे गति करके उस पर चुंबकीय बल लगेगा, वो हमारे ऋणायन नीचे की तरफ़ आ जाएँगे। तो देखेंगे जैसे ही हमारा धनायन और ऋणायन उत्पन्न हो गए तो यहाँ से हम देखेंगे इस जो हमारा ये छड़ है, उस छड़ में क्या हो जाएगा, एक तरफ़ क्या है धनायन है, एक तरफ़ ऋणायन है, तो क्या हो जाएगा, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि वैद्युत क्षेत्र क्या होता है। अगर इस तरह से कोई भी वस्तु है जहाँ पे एक धनायन रखा है, एक तरह क्या है हमारे पास ऋणायन रखा है, तो वैद्युत क्षेत्र यहाँ पे उत्पन्न हो जाता है और वैद्युत क्षेत्र की दिशा क्या हो जाती है, धनायन से ऋणायन की तरफ़ एक वैद्युत क्षेत्र की दिशा उत्पन्न हो जाती है। तो यहाँ से तार में हम देख पा रहे हैं कि ऊपर क्या है धनायन है, दूसरे के नीचे वाले किनारे पे क्या है ऋणायन है। ऋणायन कैसे आए, जो हमारा चुंबकीय क्षेत्र था ऋणायन पे नीचे की तरफ़ लग रहा था चुंबकीय बल, तो ऋणायन जो हमारे ऋणायन थे वो क्या करेंगे, चुंबकीय बल की वजह से नीचे चले आएँगे और धनायन ऊपर चले आएँगे इसके विपरीत दिशा में। तो यहाँ से देखेंगे जो चुंबकीय क्षेत्र होगा इस पूरे रॉड में एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। अब वो चुंबकीय क्षेत्र किधर हो जाएगा, रॉड में ऊपर से नीचे की तरफ़ चुंबकीय क्षेत्र इस दिशा में उत्पन्न हो जाएगा। तो ऐसे देखेंगे रॉड में चुंबकीय क्षेत्र किसकी दिशा में आया, हमारा लंबाई के समांतर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो गया। ठीक, अब जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो चुंबकीय बल भी लगेगा। अब हमें पता है कि चुंबकीय बल किधर लगता है, ऋणायन से धनायन की तरफ़। अब यहाँ से चुंबकीय बल हमारा ऋणायन से धनायन की तरफ़ लगेगा, तो ये ऋणायन था तो चुंबकीय बल हमेशा किधर लगता है, चुंबकीय क्षेत्र इधर हमारा चुंबकीय बल लगता है, सॉरी वैद्युत बल इस दिशा में लगता है, धनायन से ऋणायन से धनायन की तरफ़ हमारा वैद्युत बल लगेगा। तो यहाँ से हम देख पा रहे हैं कि अगर वैद्युत क्षेत्र धनायन से ऋणायन की तरफ़ है तो इस इलेक्ट्रॉन पे जो हमारा गति करके नीचे आ रहा था इस पर वैद्युत बल भी उत्पन्न हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र तो उत्पन्न हो चुका है धनायन और ऋणायन की वजह से, तो अगर वैद्युत बल इस पर लगेगा तो हम देखेंगे वैद्युत बल क्या होगा, हमारा धनायन से ऋणायन की तरफ़ वैद्युत बल लगता है, तो इसके ऊपर एक इसी इलेक्ट्रॉन पे वैद्युत बल भी लगेगा, वैद्युत बल। अब देखेंगे इलेक्ट्रॉन तब तक गति करेगा जब तक हमारा वैद्युत बल और वैद्युत चुंबकीय बल बराबर ना हो जाए। यहाँ से हम देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन जो हमारा था वो रॉड के अंदर, उस पर ऊपर की तरफ़ एक वैद्युत बल लग रहा था और एक नीचे की तरफ़ क्या था हमारा एक चुंबकीय बल लग रहा था। अब यहाँ से देखेंगे अभी क्या था हमारा इलेक्ट्रॉन नीचे की तरफ़ गति कर रहा था, मतलब चुंबकीय बल ज़्यादा था, और नीचे की तरफ़ इलेक्ट्रॉन तब तक गति करेगा जब तक कि चुंबकीय बल ज़्यादा होगा। जैसे ही चुंबकीय बल हमारा वैद्युत बल के बराबर हो जाए, ई मतलब वैद्युत बल के बराबर हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन की गति क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। तो यहाँ से देखेंगे हमारा वैद्युत बल के बराबर जैसे ही हमारा चुंबकीय बल हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन गति करना बंद कर देगा। तो ऐसे हमें पता है वैद्युत बल क्या होता है हमारा ई इंटू वैद्युत क्षेत्र ई। अगर वैद्युत क्षेत्र ई उत्पन्न हुआ है, चुंबकीय बल की वैल्यू क्या होती है हमारी ई वी बी के बराबर। यहाँ से हमने चुंबकीय बल देख लिया किसके बराबर होता है, E V cross B V B, मतलब वी क्रॉस बी वेग और चुंबकीय क्षेत्र अगर लंबवत है तो बल हमारा क्या हो जाता है ई वी बी। यहाँ से देख पा रहे हैं हमारा वेग एक्स अक्ष दिशा में है और चुंबकीय क्षेत्र हमारा माइनस जेड में है, मतलब इस तल के लंबवत नीचे की तरफ। तो पहले से ही कोण नब्बे डिग्री हमें दिख रहा है। तो यहाँ से देखेंगे हमारा ई से ई कट जाएगा, तो यहाँ से ई बराबर हमारा क्या आ गया, we into B आ गया। ई हमारा क्या है वैद्युत क्षेत्र और वी क्या है हमारा वेग है, बी क्या है हमारा चुंबकीय क्षेत्र। तो यहाँ से वैद्युत क्षेत्र जो उत्पन्न हुआ उसकी वैल्यू हो जाएगी हमारी we into B के बराबर। अब हमें पता है कि अगर वैद्युत क्षेत्र है तो वैद्युत विभव भी उत्पन्न होगा। अब वैद्युत विभव ई बराबर वी बराबर क्या होता है, ई इंटू डी के बराबर। डी हमारा क्या हो जाएगा, इस पूरे जो हमारा छड़ है उसकी लंबाई हो जाएगी, धातु की जो छड़ है उसकी लंबाई हमने क्या मान के रखा है, एल है। तो यहाँ से देखेंगे वी बराबर ई की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, वी बी और डी क्या है हमारा लंबाई हो जाएगा। तो जो वैद्युत विभव उत्पन्न होगा वो वी बी एल हो जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास जो तार था, यहाँ पे देखेंगे तो एक सिरा पे हमारे पास यहाँ पे जो तार था उस पर वैद्युत विभव उत्पन्न हो जाएगा और उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी इस तरह से विभव वी बी एल का। तो हमारा एक तार का एंड क्या हो सकता है, मान लेते हैं तार ए बी था तो एक तार पे विभव हमारा मान लेते हैं शून्य था, तो दूसरे तार पे विभव क्या हो जाएगा हमारा वी बी एल हो जाएगा, विभव हमारा दूसरे की तरफ बढ़ जाएगा। पर यहाँ से जो तार था इसको हम ऐसे आपको जस्ट समझने के लिए बना सकते हैं कि एक प्रतिरोध था और यहाँ पे एक विभव भी उत्पन्न हो गया उस तार में जो एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा था। वी बराबर विभव बराबर हो जाता है हमारा विभव, इसको ई से लिखते हैं वी बी एल। यहाँ पे देखेंगे इसको ई हम लिख देंगे क्योंकि वेग पहले से है तो वहाँ से आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए हम इसको क्या लिखे ई, ई बराबर वी बी एल हो जाता है। वी क्या है हमारा जो छड़ था उसका वेग था, बी क्या था चुंबकीय क्षेत्र और छड़ की लंबाई के बराबर हमारा एक विभव उत्पन्न हो जाता है। तो विभव देखेंगे इस बिंदु पर विभव मान लेते हैं हमारे पास ये बिंदु ए था, बिंदु बी था, तो इस बिंदु पे हम विभव क्या रख सकते हैं, इसको हम जीरो कर सकते हैं। तो बिंदु बी पर विभव हम देखेंगे कि किसके बराबर हो जाएगा वी बी एल के। तो विभव क्या होगा हमारे दूसरे सिरे पे बढ़ जाएगा और एक सिरे पे क्या हो जाएगा हमारा विभव शून्य रहेगा। तो अगर हम अपने ऑप्शन की बात करें तो पूरी छड़ का विभव समान रहेगा, समान नहीं होगा। देख पा रहे हैं कि बिंदु जहाँ पे उच्च भी हमारा धनात्मक होता है हमारा ऋणात्मक होता है। तो यहाँ से देखेंगे ये जो ऋण वाला है उस पर विभव कम रहता है, धनात्मक में विभव हमारा क्या होता है, कोई भी अगर धारा इस तरह से बहती है धन से ऋण की तरफ तो विभव हमारा क्या होता है बढ़ जाता है, तो विभव हमारा बढ़ जाएगा। अच्छा यहाँ पे देखेंगे एक प्रेरित विद्युत धारा भी उत्पन्न होती है। अगर कोई भी यहाँ से देखेंगे कोई भी अगर हमारा छड़ क्या होता है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उसमें प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न इसलिए होती है कि यहाँ पे हम देख पा रहे हैं क्या हमें विभवांतर मिल गया है। अगर जहाँ भी विभवांतर मिलेगा तो वहाँ प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाएगी। तो धारा हमारा किधर बहेगी, हमारा माइनस से प्लस की तरफ, मतलब कि निम्न से निम्न विभवांतर से उच्च विभवांतर की तरफ धारा हमेशा बहेगी। तो दूसरा ऑप्शन जो हमारे पास है छड़ के अंदर एक विद्युत क्षेत्र होगा। यहाँ से हम देख पा रहे हैं छड़ के अंदर एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ। कैसे, वैद्युत क्षेत्र प्लस से माइनस की तरफ एक छड़ के अंदर वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ है। हमने इस वैद्युत क्षेत्र को बाहर बनाया है, पर यह वैद्युत क्षेत्र क्या होगा, इस छड़ के अंदर ही उत्पन्न हुआ होगा। यहाँ पे आपको समझाने के लिए मैंने बनाया था। तो बी ऑप्शन हमारा सही हो सकता है। पहले हम सी पढ़ ले। छड़ के केंद्र पर वैद्युत विभव उच्चतम होगा एवं सिरों की ओर घटता जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। सिरों पे हम देख रहे हैं वैद्युत विभव क्या हो रहा है, एक पे जीरो है, एक पे विभव हमारा बढ़ गया, केंद्र पे हमारे पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है। डी पे हम देखेंगे कि छड़ के केंद्र पर वैद्युत विभव निम्नतम होगा एवं सिरों की ओर बढ़ जाएगा। सिरों की ओर क्या हो रहा है, एक तरफ से हम देख रहे हैं कि एक तरफ हमने विभव जीरो मान रखा तो दूसरी तरफ विभव हमारा वी बी एल हो रहा है, विभव हमारा बढ़ रहा है, पर केंद्र पे विभव बढ़ रहा है या घट रहा है ऐसी कोई भी जानकारी हमारे पास नहीं है। तो ये भी हमारा विकल्प गलत हो गया। तो जो आंसर इसका सही होगा, जो सबसे सही आंसर होगा क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे हम देख पा रहे हैं छड़ के अंदर एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है। वैद्युत क्षेत्र छड़ के अंदर हमने देखा कि वैद्युत बल जो हमारा इलेक्ट्रॉन पे लग रहा था नीचे की तरफ लग रहा था, इलेक्ट्रॉन नीचे गति कर रहे थे, तो सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ पे इकट्ठा हो गए आकर के।
ऊपर क्या हो गया, धनायन हमारे चले गए। तो धनायन और ऋणायन की वजह से एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, जिसकी दिशा क्या होती है हमेशा प्लस से माइनस की तरफ़। तो प्लस से माइनस की तरफ़ छड़ के अंदर क्या होगा, एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ होगा और यही हमारा क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन की छड़ के अंदर एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ होगा। अच्छा, जो इलेक्ट्रॉन था वो गति उसकी तब तक होगी जब हमारा वैद्युत बल और हमारा चुंबकीय बल दोनों बराबर ना हो जाए। जब दोनों बराबर हो जाएँगे तो वहाँ से हमने लिखा कि जो विभव उत्पन्न होगा रॉड में वो क्या हो जाएगा, हमारा वी बी एल के बराबर होता है। ये हमारा डेरिवेशन भी था, इसी क्वेश्चन में हमने डेरिवेशन भी कर लिया। जो वैद्युत विभव होता है वो वी बी एल के बराबर होता है, कैसे आता है इसको हमने देख लिया है। यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।